अनुस्ठान हो या पूजापार कोई मांगलिक कार हो या देवों की अरादना सभी सुपकारों में हाथी कलाइपल लाल धगायानिक कलावा बांदने की प्रमप्रा है लेकिन क्या कभी आपने सोचा कि आखिर कलावा क्यों बांदते हैं? आखिर इसकी वज़ा क्या दरसल कलावा कच्चे सूस से तयार किया जाता है या कई रंगों लाल, पीला, केशरिया रंगों में होता है सास्तर अंसर कलावा बांदे से मनेश को भगवान ब्रह्मा, विश्रुवा, महेश तथा तीनों देवियों लच्च्मी, परबतियों, सरशती की किर्पा प्राप्त होती है कलावा बांदे का बैग्यानिक कारण क्या है? इसे बांदे से वाद, पित, कप का संतुलन बना रहता है डाइबटी, ब्लड प्रेसर, हार्टेक जैसे गंभीर रोगों से कलावा बचाने में सहाइक होता है आदिकाल बैद इसलिए हाथ, कमर, गले वा पैर के अंगुठे में कलावा बांते थे कलावा बांने की सुरुआत माता लच्छमी ने की थी सिर्फ मंगला और सनिवार को कलावा बननने का सुब दिन होता है और कलावा शिर्फ तीन बार ही लपेटना चाहिए तो दोस्तों याद छोटी सी जानकारी कैसे लगी कमेंट बाक्स में कमेंट करके जरूर बताईएगा दोस्तों याद वीडियो पसंद आए तो लाइक, सस्क्राइब और सेर करना मत बूलिएगा दोस्तों